दोस्तों, आप सभी का Only Topstudy में स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे दोस्तों साइंस के टॉप 35 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि बिल्कुल एग्जाम जैसे होंगे। जब एग्जाम आप देने जाओगे दोस्तों, रेलवे group d का एग्जाम आने वाला है 17 अगस्त से, तो बिल्कुल ऐसे ही साइंस के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। और ऐसी वीडियो मैं बहुत सारी लेके आने वाला हूँ रेलवे group d के लिए। अगर आप रेलवे group d की तैयारी कर रहे हैं, बिल्कुल सीरियसली तैयारी कर रहे हैं, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, बेल आइकन को भी ऑन रखिएगा ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए। रोज़ रात में 9 बजे दोस्तों एक वीडियो लेके आता हूँ जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण होगी रेलवे group d एग्जाम के लिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर करिएगा और वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। 35 में से आप लोग कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पाते हैं अपना स्कोर भी जरूर बताइएगा। अभी तक जितनी वीडियो मैंने अपलोड की हैं, साइंस की हो, जीके की हो या फिर जितनी भी वीडियोस हैं, उन सभी की मैंने प्लेलिस्ट बना के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहाँ से जाके आप वो सारी वीडियोस देख सकते हैं। चलिए जी शुरू करते हैं आज की वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लिख रहा है, गैस्ट्रिक रस में मौजूद एसिड कौन सा होता है? दोस्तों बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, मैं आशा करता हूं कि आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर जरूर बता पाएंगे। तो गैस्ट्रिक रस में मौजूद एसिड होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है ये, ठीक है। चलिए दूसरे क्वेश्चन को देख लेते हैं। दोस्तों घास का वनस्पतिक नाम क्या है? तो देखिए यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, फटाफट कमेंट बॉक्स में बताना है आपको सभी क्वेश्चंस के आंसर। 35 के 35 में से आप लोग कितने सही कर पाएंगे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों घास का वनस्पतिक नाम है पोएसी, यानी कि राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन ए लिखा है कैमलिया साइनेसिस, तो ये किसका नाम होता है? बिल्कुल ये चाय के पौधे का नाम होता है दोस्तों, ठीक है। और ये ओ-, ओसिमम सेक्टम ये होता है आपका तुलसी के पौधे का नाम, ठीक है। और मूसा होता है दोस्तों आपका केले का, ठीक है। तो ये आपको सारे याद रखने हैं, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन आ जाता है, इलेक्ट्रॉन का नाम खालिस्तान द्वारा दिया गया था। बिल्कुल सही आंसर है दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल इस क्वेश्चन का दोस्तों जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा जॉर्ज स्टोनी, यानी कि राइट आंसर आपका दोस्तों बी हो जाएगा। कब किया था दोस्तों? 1891 में, ये ईयर भी आप लोग याद रख सकते हैं, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन आ जाता है आपका, निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग सर्किट में विद्युत प्रवाह को मापने के लिए किया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, रेलवे इस टाइप के क्वेश्चन दोस्तों पूछता है और ये इजी होते हैं, डिफिकल्ट नहीं होते, डायरेक्ट क्वेश्चन होते हैं ये। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा एमीटर, यानी कि राइट आंसर इज बी, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, अशुद्धियों को दूर करने के लिए अयस्क अयस्क में मिलाया गया पदार्थ कहलाता है। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्लेक्स, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने प्रिंटिंग मशीन का आविष्कार किया था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही है, कैक्सटन, यानी कि right answer is option C, ये आपको दोस्तों याद रखना है। अगला सातवां क्वेश्चन है, गामा किरणें हैं, बिल्कुल सही है, इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा उच्च ऊर्जा विद्युत चुंबकीय, यानी कि राइट आंसर इज दोस्तों ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा। दोस्तों अगर अगर से तैयार किया जाता है, बिल्कुल सही है, इसका राइट आंसर शैवाल हो जाएगा, रेड शैवाल होता है वैसे तो, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों, आयोडीन परीक्षण का पता लगाने के लिए उपयोग किया जाता है, बिल्कुल सही है, राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा कार्बोहाइड्रेट। बिल्कुल सही उत्तर क्या है अगर आप लोगों ने ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर लगाया है। अगला क्वेश्चन आ जाता है, जेनेटिक्स के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो दोस्तों इनमें से इनकरेक्ट आपको छांटना है, राइट आंसर इसमें से रहेगा। देखिए डब्ल्यू वॉटसन ने 1909 में पहली बार जिन शब्द का प्रयोग किया था, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, ये सही नहीं है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, ध्वनि किस माध्यम में तेजी से यात्रा करती है? आपको यहाँ पे लाइन में बताना है। तो देखिए अगर इन सभी में मैं बात करूं दोस्तों, तो ध्वनि सबसे ज़्यादा स्टील में तेजी से यात्रा करेगी, उसके बाद आपका वाटर और फिर एयर आएगा, यानी कि राइट आंसर आपका दोस्तों ए हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, ठोस में ध्वनि की गति सबसे अधिक होती है, ये पॉइंट आप लोगों को याद रहेगा, तो कभी इस क्वेश्चन को गलत नहीं करेंगे। ठीक है, ध्वनि की गति उस माध्यम में घनत्व पर निर्भर करती है जिसके माध्यम से वह यात्रा करती है दोस्तों। ठीक है, अगला क्वेश्चन आ जाता है, निम्नलिखित में से कौन सा गलत है दोस्तों? तो इनमें से आपको चूज करना है कौन सा गलत है। देखिए प्रोड्यूसर गैस लिखा है यहाँ पे दोस्तों, कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन, तो ये गलत है, इसमें से आपको गलत ही छांटना था। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है।
ठीक है ना भाई। अगला क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों, ज्वेलर्स द्वारा किस धातु का उपयोग सोना और प्लेटिनियम के आभूषणों को भारी बनाने के लिए किया जाता है? ये क्वेश्चन आपका रेलवे हंड्रेड परसेंट पूछेगा, इस चीज़ को लिखवा लेना आप लोग इस टाइप के क्वेश्चन, क्योंकि मैंने जब एनालिसिस किया था दोस्तों एएलपी से लेके एनटीपीसी group D सभी का एनालिसिस किया है मैंने, इस टाइप के क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछता है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा इरिडियम, बिल्कुल सही है, राइट आंसर आपका बी हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, ये आपको याद रखना है। दोस्तों इसके बारे में मैं थोड़ा सा और बता देता हूँ आप लोगों को। इरिडियम दोस्तों एक रासायनिक तत्व है जिसका जो प्रतीक है वो I R है, ठीक है, और आ, इसकी परमाणु संख्या 77 है, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा, तो ये भी आपसे कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे अगर मैं बात करूँ ओस्मियम के बाद इरिडियम दूसरी घनी धातु है दोस्तों, ये भी पॉइंट आप लोग जरूर याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है दोस्तों। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, आप देखिएगा ध्यान से क्वेश्चन को पढ़िएगा पहले। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा लिखा है दोस्तों फर्स्ट प्लास्टिक पॉलीमर टेफ्लॉन, ये गलत हो जाएगा, ये सही नहीं है। तो राइट आंसर आपका दोस्तों यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल डी रहेगा। अगला क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों, काफ़ी बढ़िया है, मानव शरीर के किस अंग में लिम्फोसाइट कोशिकाएं का निर्माण होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये भी, आंसर बताइएगा जल्दी से। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा अस्थि मज्जा में, ठीक है, बोन मैरो, यानी कि राइट आंसर आपका बी हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो इनमें से कौन सा दोस्तों सही नहीं है, जल्दी से बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों रिलेटिव ह्यूमिडिटी हाइड्रोमीटर। नहीं, ये सही नहीं है। देखिए हाइड्रोमीटर एक तरल के सापेक्ष घनत्व का को मापता है दोस्तों, जबकि हाइग्रोमीटर सापेक्ष द्रवता को मापता है। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए जी, अगला क्वेश्चन आ जाता है, निम्नलिखित में से कौन सा एक पे, पेरिफेरल डिवाइस है? तो इस क्वेश्चन का ये तो चलिए इसमें तो वो आ गया दोस्तों आपका, ये क्वेश्चन पता नहीं कहाँ से आ गया। ये सभी दोस्तों पेरिफेरल डिवाइस है, यानी कि राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। चलिए जी, अगला क्वेश्चन आ जाता है, कम हवादार इमारतों में निम्नलिखित में से कौन सी अक्रिय गैसों को संचित किया जा सकता है? बहुत ही बढ़िया है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा रेडोन को, बिल्कुल सही है, राइट आंसर दोस्तों आपका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा सही है दोस्तों? तो इनमें से कौन सा सही होगा जल्दी से बताइए।
बिल्कुल सही है, पहला पॉइंट लार्ज हर्ब प्लांट बिल्कुल सही है दोस्तों, फास्ट फास्टेस्ट ग्रोइंग प्लांट बिल्कुल सही है, तो ऑल आर करेक्ट दोस्तों ये, ठीक है, ये सभी सही है, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा। और ये सारे क्वेश्चन अलग-अलग भी पूछे जा सकते हैं। कवक वे पौधे होते हैं दोस्तों जिसमें कमी होती है, तो कौन से आ, क्या किस चीज़ की कमी होती है? Very very important question mark कर लीजिए इसको भी, क्योंकि एग्जाम में आएगा ये भी। कवक वे पौधे होते हैं जिसमें कमी होती है क्लोरोफिल की यार, तो राइट आंसर आपका दोस्तों थर्ड हो जाएगा ऑप्शन, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, लीची का कौन सा हिस्सा खाद्य यानी कि खाया जाता है? तो जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों क्या होगा। बिल्कुल सही आंसर है एरिल दोस्तों, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, राइट आंसर आपका डी रहेगा। अगला क्वेश्चन है, परमाणु सिद्धांत का प्रस्ताव करने के अलावा जॉन डाल्टन ने किस पर शोध किया था? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही है, कलर ब्लाइंडनेस पे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। मैं बोल रहा हूँ आपको दोस्तों ऐसे बहुत सारी वीडियोस लेके आने वाला हूँ और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप समझ लीजिए इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, मेरा एक्सपीरियंस है दोस्तों ये। द्रव्यमान संख्या हमेशा खालिस्तान के बराबर होती है दोस्तों, तो इस क्वेश्चन का जरा आंसर बताइएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या का योग, यानी कि राइट आंसर आपका दोस्तों बी हो जाएगा, ठीक है। द्रव्यमान संख्या हमेशा किसके बराबर होगी? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या का योग के बराबर होगी। चलिए अगला क्वेश्चन आ जाता है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है दोस्तों? तो निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है जल्दी से बताइए। बिल्कुल सही उत्तर क्या है, ये सभी दोस्तों सही है इसमें, ठीक है, राइट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन हार्मोन की तरह कार्य करता है? ये भी कई बार पूछा जाता है भाई, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही आंसर है, right answer is option D, vitamin D दोस्तों एक्ट लाइक अ हार्मोन, यानी कि राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, खालिस्तान भारत में सरकारी निकायों को नेटवर्क सुविधा और ई गवर्नेंस सहायता प्रदान करता है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा नेशनल इंफॉर्मेट इंफॉर्मेटिक सेंटर, यानी कि राइट आंसर एनआईसी हो जाएगा दोस्तों। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया था। इसकी स्थापना बता देता हूँ, 1976 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर दोस्तों नई दिल्ली में है, तो ये आप लोग याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, आहार नली का सबसे लंबा हिस्सा कौन सा होता है दोस्तों? तो देखिए आहार नली का सबसे लंबा हिस्सा होता है बिल्कुल स्मॉल इंटेस्टाइन यानी कि छोटी आंत इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, परमाणु खाली स्थान द्वारा ऑक्टेट प्राप्त कर सकता है, तो इस क्वेश्चन का जरा आंसर बताइएगा। बिल्कुल सही आंसर किया है आप लोगों ने, ऑल ऑफ these, ये सभी दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर डी हो जाएगा, तो ये पॉइंट भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, शीतले पेय जैसे कोक और महत्वपूर्ण मात्रा में होता है, ठीक है, तो जैसे सॉफ्ट ड्रिंक्स होती है दोस्तों, जैसे कोक है, क्या इसमें सिग्निफिकेंट क्वांटिटीज होती हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाए हो जाएगा आपका कैफीन, इनमें काफ़ी मात्रा में होता है दोस्तों, राइट आंसर ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, उपवास के समय सामान्य व्यक्ति में ब्लड शुगर के एम जी डी एल की सीमा क्या है? तो ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, सामान्य व्यक्ति की पूछा है तो वो आपका सेवेंटी टू हंड्रेड हो जाएगा, यानी कि राइट आंसर आपका दोस्तों यहाँ पर क्या हो जाएगा, C is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। अगर पूछा जाए दोस्तों भोजन के तुरंत बाद कितनी हो जाएगी, तो भोजन के तुरंत बाद 180 तक दोस्तों ये हो सकती है। ये भी क्वेश्चन आया हुआ है तो इसलिए मैंने आपको बता दिया। अगला क्वेश्चन है, अंगोरा ऊन से प्राप्त होता है, तो अंगोरा ऊन जो है दोस्तों वो किससे प्राप्त होती है? बिल्कुल सही आंसर किया है, बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे बकरी आंसर लगाएंगे गोट, बट ये नहीं होगा दोस्तों, ये खरगोश से प्राप्त होती है, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। ये बहुत गर्म भी होती है और बहुत महंगी भी होती है दोस्तों ये, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही है दोस्तों? तो इसमें अगर मैं बात करूं, अच्छा ये फिर आपका एक वो आ गया, ठीक है, ये सारे ही सही है वैसे, ठीक है। साइंस के बीच में कंप्यूटर बीच बीच में पता नहीं कहाँ से आ जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अवतल दर्पण का उपयोग है? तो जल्दी से बताइए दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा। तो अवतल दर्पण का उपयोग की अगर मैं बात करूं, which of the following are use of the concave mirror, तो इनमें से तो कोई नहीं होगा, नन ऑफ these हो जाएगा दोस्तों, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, डायनासोर थे, डायनासोर वर क्या थे दोस्तों ये बताना है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पेलियोजोइक ऑब्जर, यानी कि राइट आंसर आपका दोस्तों सी हो जाएगा। ये भी एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आ जाता है, निम्नलिखित में से कौन सा एल्युमिनियम का खनिज है दोस्तों? तो सैंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा, एल्युमिनियम का खनिज कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बॉक्साइट, बिल्कुल सही है, यानी कि ए यहाँ पर सही आंसर रहने वाला है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, पारसेक की इकाई माप है, यानी कि आपको बताना है पारसेक किसकी is the unit of measurement of, किसकी मेजरमेंट यूनिट करती है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा खगोलीय दूरी की, यानी कि राइट आंसर आपका डी हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, यदि पेड़ के तने के पास अनुभाग में 50 वर्ष है तो पेड़ की उम्र क्या होगी? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल, तो दोस्तों ये इसका राइट आंसर 50 ही हो जाएगा, ठीक है ना, यानी कि 50 इयर्स। तो राइट आंसर आपका दोस्तों डी हो जाएगा। तो मैंने बोला था 35 प्लस, तो आपके 35 प्लस क्वेश्चन हो चुके हैं। आपका स्कोर क्या रहा दोस्तों, जरा कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। और दोस्तों कल दोपहर में 2 बजे आपकी एक वीडियो आने वाली है जिसमें मैं आपको 2000 क्वेश्चन कवर कराने वाला हूँ। कल दोपहर में 2 बजे 2000 क्वेश्चन, क्या आ, सही वो बैठा है। तो चलिए मिलेंगे कल दोपहर में 2 बजे दोस्तों, वीडियो को मिस मत करिएगा, रेलवे ग्रुप डी के लिए ये स्पेशल वो भी। और अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए। रात को रोज 9 बजे दोस्तों हम मिलते रहेंगे Only Topstudy चैनल पर। Topic Wise GK की अगर आपको प्लेलिस्ट चेक करनी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, वहाँ पे मिल जाएगी। Thank you so much, bye bye everyone, take care, अपना ख्याल रखिए, मिलते रहेंगे, बाय बाय।